केलगरी दी जानी पहचानी शक्सियत गुरुचरन कौर थंद दे कारीक 186 सेडल बैक रोड नौर्थ इस्ट दे सामने सेडल रिज कम्मिनेटी विच लफ विद हिमानेटी एसोसेशन दे सयोगनाल मल्टी कल्चरल मिनी पब्लिक आउटडोर लाइब्रेरी दा उद गाटन कीत गया एस मौके MLA रिफांस साबिर ने आउटडोर लाइब्रेरी नू लोकान ली आपसी मेल जोलदा वदिया साधना ख्या एस मौके कम्मिनेटी दे लोकान दी पर्मी हाजडी सी जिनाच राज तालीवाल गुरुचरन ब्राड ते स्टैंसंदू वी शामिल हुए पहले ही तिन बचेया ने एस विच बहुत दिल्चस्पी दिखाई ते पढली मनफसंद किताब मां अपने नाल लेके के एस मौके Love with Humanity Association दे पर्दान सेद हसन नजम ते गुरुचरन कौर ने आख्या प्लान है जिमें के मैंनू लिखन दा शौक है पढ़न दा शौक है करीब दो टा इसो कताबा मेरे कोड मेरे अंदर डंप पहिंगा है ते जस्ट एकदा मिनू असी ना नौर्थ वेस्ट गया तो तो मेरी बेटी रहन दी एसी सेर कारल सी किसे दे कार देंगे मैं चोट ता ज गालता ता तो डिठीक है दन मेरे मांदे वेची आईडिया आया के वाई शौक तो सायद विखर सायद हुनाने पहला मी लाइबरेरिया बढ़ा यांसी मेके चोले ना कोड़ो आईडिया लाके तेसी बढ़ने आए अंड सायदी वेको जनरस्टी है के के तोनु बढ़ने ल किता है अपने साबिर जी आयए सी के एरफान साबिर वी आयए सी ते बाकि नियर बाउट है थे कम्यूनिटी देती पेंती मेंबर जिडिया उसा डे आले द्वाले उकठे हुए से लाइबरेरी मल्टी कर्चेर फ्री पब्लिक आउड़ो लाइबरी एज गिफ्ट हम कम्यू जंगा पर लेकिन हम पूरा सर्वे करते हैं अपनी टीम के साथ और फिर उसे इंटर्यू लेते हैं कि आखिर वो क्या मुक्सद है वो लगाना क्या चाहा है वो कम्यूनिटी को किस सारा मतलब बुक से उससा कितना लगा हुए और क्या उसका मकसद है और इस चीज़ को किस परवत है या नहीं है क्योंकि जहां अभी हमने यहां लगाई है और यहां इतने लोग और हमारे लिए सो प्राउड फील के हमने इतना जबदस्त और माशाओला हमारे लिए एक बड़ी बात है हमारे ग्रेट आउनर गुट शर्ण जी के घर के सामने है यह और यहां पर यहां पर लोगों की डिमांड ने जिससे लोग महभत करें जिस ताद को लेगे जा रहें जिससे से book का connection वापस आ रहा है क्यूंकि हमारा मकसद किए है कि ळूद को लेकर हम आग वठें यह सब मकसद को लेके हम आगे बड़े में काफी गिंदती देविच है इस तो इलावा बच्चे जड़े ने वह बड़े एक्साइटेड ने हो कहें देने कैसी आपनिया जड़िया बच्चे आवनिया बुक्स ने ओविए से थे लिया के शेयर करें बहुत-बहुत शुक्रिया आपका है यह हमारी सेवेंटीन लोकेशन है और मल्टिकल्चर फ्री पब्लिक आउट्डोर लाइबरी की इस ग्रेट आउनर यह हमने गुर्जण जी के बिलकुल सामने घर के सामने लगाई है और हमारी लिए बहुत फकर है हम सब के लिए और ऐसे गिफ्ट दिया हमने कमिनिटी को कि इसका जब चाहे इसको आप ले के बाद जब पढ़ लें इसको वापस कर दें इसमें कोशिच की कि कि मुल्टिकल्चर लाइबरी कॉंसेप जो है मुल्टिकल्चर एक नया कॉंसेप नया आइडिया लॉंच किया है हमने कैनिडा मुल्टिकल्चर कंट्री है मुक्तलिफ कंट्री से लोग आते हैं यहां पर तो इस लैबरियर का मकसद ये है कि मुक्तलिफ जबानों को एक जंगा एक खटा किया जाए आपस में लोगों में कनेक्शन हो लोग एक दूसरे को जाने हलो हाई का दौर खतम हो तो ये एक मकसद को लेके हम आगे जड़ें आगे चलने और ये मकसद और आगे चलना है और लोगों में पसंद के जा रहा है इस आइडिया को और आपस में रवाबित हो रहे हैं एक दूसरे को जानने हैं लोग और जो मारा मिशन है इस प्रेडिंग द़ लव तो एवरिवेर तो हम एक प्यार को हर जंगा पूरे करेड़ा में पहलाना चाते हैं और इस मकसद के ताइड यह लाइडियरी हमारा और फूड बैंक एक एहम के दार अदा कर रहा है पीपल वांट तो कॉंटाक्ट मी हमारी साइट है लव विट यूमिनिटी ऑस्टेशिट आप मेसेज हमें कर सकते दूसरा आप मुझे सेयद नजम हसन फेस्बुक और दोनों मेरी फेस्बुक में अभी सोशल मीडिया में और यह अपना ट्यूटर में भी है आप मुझे मैसेज कर दें और आप मैसेज में लिग दें कि आपका वेर यू अर लोकेड़ आप कहा रहते हैं और क्यों इंटरसेड हैं, I will contact them.